Okay dear student, uh, मैं लेके आया हूँ एक बहुत ही अच्छा question from machine design. Tricky है, आसान है, uh, क्लास में भी हम इस तरह के टॉपिक cover करते हैं, but my dear it is very important question for your examination. कुछ छोटा सा सीख के जाएंगे। So that question is from bearing. So जल्दी से इसे स्टडी करते हैं। A torque, a general bearing has a shaft diameter 40 mm and length of 40 mm. Okay, so it is a case of square bearing. And the shaft is rotating at 20 radian per second. And the viscosity of the lubricant is 20 millipascal second. The clearance is 0.02 mm. और कह रहा है कि टॉर्क ड्यू टू विस्कोसिटी जो लॉस होगा वो बताना है। बट ये देखिए एक बहुत ट्रिक है इस क्वेश्चन में, इसलिए मैं ये क्वेश्चन लेके आया हूं कि suppose in that question clearance is given, पर क्लियरेंस तो उसने बताया है, लेकिन हम जानते हैं there are two type of clearance, radial clearance and diametrical clearance. अब उसने ये नहीं बताया कि रेडियल है कि डायमेट्रिकल है। So torque loss due to viscosity हम लोग जो इक्वेशन लगाते हैं वो कई लोगों को पता ही होता है, मैं फिर भी याद दिला दूं कि torque loss due to viscosity हम लगाते हैं एफ डब्ल्यू आर, जहां एफ क्या है, मैकी से भर सकते हैं आप या पेट्रोव इक्वेशन लगा सकते हैं आप। मैं पेट्रोव से भर देता हूं, two pi square Z N by P D by C. इस फॉर्मूले में काफ़ी ट्रिक्स होती हैं। सी जो है ये यहाँ पे भरना होता है diametrical clearance. Okay, so that is F, W और आर। पी इक्वल टू हम जानते हैं W upon L D, so that P and W will be cancel and L D left, L D रह जाएगा यहाँ पे। So finally torque due to viscosity two pi square Z N L D D by C, that not cancelled by D, it is cancelled by W. Okay, so D by C into R. अब बस यहाँ पे हमें डेटा भरने हैं। सो वन बाई वन हम बहुत ध्यान से डेटा भरते हैं, मैं बताता भी जाता हूँ कि कौन सा डेटा किस यूनिट में होता है। सो माय डियर, सबसे इंपॉर्टेंट बात होती है इस फॉर्मूले की कि Z को भरते हैं पास्कल सेकेंड में, and Z is pascal second, so that is given in milli pascal second, तो इसको हम सही कर लेंगे। So that is 0.02। N बहुत इंपॉर्टेंट होता है इस फॉर्मूले में, आरपीएस में भरते हैं, and it is given in radian per second. So my dear हम इसको 20 डिवाइड बाई 2 पाई करेंगे, 20 डिवाइड बाई 2 पाई करेंगे, so that is N. L and D और L and D both values are 0.4, so square हो जाएगा। Diameter is given that is 40, diametrical clearance हमें रिक्वायर्ड है एंड आर वैल्यू इज 0.02। पर माय डियर देखिए कई लोग जो है इसको गलत कर जाते हैं, वो तो क्लियरेंस का मतलब रेडियल क्लियरेंस मान लेते हैं, but it is not true. ये रेडियल भी हो सकता है, डायमेट्रिकल भी हो सकता है, उसने नहीं बताया ना कि रेडियल है कि डायमेट्रिकल है। बहुत सारे लोग इसको फ्लूइड मैकेनिक्स की विस्कोसिटी इक्वेशन लगा के कर देते हैं और सीधे रेडियल क्लियरेंस मान के भर देते हैं, पर ऐसा कोई रूल नहीं है कि क्लियरेंस का मतलब रेडियल ही होता है, क्लियरेंस का मतलब डायमेट्रिकल ही होता है। फिर कैसे होगा यार, क्योंकि जो क्लियरेंस दिया है ये तो दिया है हमको, उसने डेटा दिया है हमको, and that data is equal to 0.02 M M. अब आइदर ये तो रेडियल हो सकता है या डायमेट्रिकल हो सकता है। तो यहाँ पे अब मशीन डिजाइन काम आती है। ये क्वेश्चन फ्लूइड मैकेनिक्स का नहीं है कि torque loss due to viscosity लगा दिया और कर दिया कुछ भी, आंसर तो आ जाता है इत्तेफाक से। लेकिन माय डियर यहाँ पे अब दो ऑप्शन हो सकते हैं कि दो केस हो सकते हैं कि या तो ये रेडियल क्लियरेंस होगा या ये डायमेट्रिकल क्लियरेंस होगा, दोनों में से ही कुछ हो सकता है। तो हम इसको मान लेते हैं कि if this one is diametrical clearance, तो अगर ये डायमेट्रिकल क्लियरेंस होगा तो सी यही हो जाएगा 0.02 एम एम और रेडियल क्लियरेंस इसका आधा हो जाएगा। दूसरा केस ले सकते हैं कि हम इसको मान लेते हैं रेडियल क्लियरेंस, तो फिर ये सी वन हो जाएगा। रेडियल क्लियरेंस को हम सी वन बोलते हैं क्लास नोट्स में। तो सी का मतलब है डायमेट्रिकल क्लियरेंस, सी वन का मतलब है रेडियल क्लियरेंस। तो जब इसको डायमेट्रिकल ही मानोगे तो यही हो जाएगा। अब यहाँ पे इसको रेडियल माना है तो डायमेट्रिकल क्लियरेंस को भी पूछेगा तो हो जाएगा 0.04 एम एम। तो ये वेरीफाई कैसे हो कि कौन सा डेटा सही है? तो डिजाइन का रूल होता है, according to design D by C should be lies between 500 to, या आर बाई सी वन कह सकते हैं, 500 टू 1000 ही होना चाहिए। This rule you have to follow. So my dear, अगर यहाँ पे हम डी बाई सी निकाल के चेक करते हैं, चेक फॉर डी बाई सी, तो अगर यहाँ पे आप डी बाई सी चेक निकाल चेक करते हैं तो डाया है 40 और डायमेट्रिकल क्लियरेंस है 0.02, तो ये आ जाता है 2000। एंड माय डियर, क्या आप देख पा रहे हैं इस रेंज के बाहर जा रहा है। और यहाँ पे अगर डी बाई सी निकाल के चेक करते हैं या आर बाई सी वन निकाल के भी चेक कर सकते हैं, आप देखेंगे ये डेटा आएगा 40 डिवाइड बाई 0.04 या 20 डिवाइड बाई 0.02, जैसे भी करके देखो ये आएगा 1000।
तो केस वन में डी बाई सी जो आ रहा है दैट इज 2000 और केस टू में जो आ रहा है D by C that is 1000। इसका मतलब it is not possible according to design. तो अब हमने पहचान लिया कि यही ट्रू होगा। इसका मतलब है कि ये जो दिया है that is not diametrical clearance, that is radial clearance. ये पहचानना पड़ा, तुक्काबाजी थोड़ी ना होती है यार। कई लोग हैं ना फ्लूइड मैकेनिक्स में इसको लगा देते हैं क्वेश्चन और कह देते हैं कि नहीं नहीं सर वो रेडियल क्लियरेंस का मतलब रेडियल होता है ना, गलत बात है भाई, ऐसा कुछ नहीं है। You have to check for D Y C, GATE का क्वेश्चन है, हल्के में मत लीजिए उसको माय डियर। अब मैं यहां पे सी की जगह मैं समझ गया कि यही क्लियरेंस दिया गया है, दैट वन इज करेक्ट, और यहां पे मैं इसकी वैल्यू को पुट करूंगा दैट इज पॉइंट जीरो फोर, क्योंकि मुझे यहां डायमेट्रिकल पुट करना है, क्योंकि ये तो गलत ही हो गया, वही सही है। तब आप कैलकुलेट करके देख लीजिए and you find the answer is point zero four newton metre. तो आई होप एक कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन मैंने सीखा, that is for, uh, from bearing. अगले टॉपिक में मैं फटीग डिजाइन से क्वेश्चन लेके आऊँगा, एक अच्छा क्वेश्चन लेके आऊँगा। तो दो तीन टॉपिक्स को हम लोग cover करेंगे, GATE के एक अच्छे क्वेश्चन के थ्रू कॉन्सेप्ट भी cover करेंगे। ठीक है my dear, take care, revise करते रहिए, GATE के क्वेश्चन हम लेके आते रहेंगे। बाय बाय, जय हिंद।